नेकी एक ही वज़ा थी और वो था मेरा बेटा सिद्धू उससे संभालते हुए खुद को भी संभालने लाइक हो गई लेकिन ये खुशी के दिन ज्यादा नहीं टिके वो धीरे धीरे बिमार रहने लगा मुझे लगा नॉर्मल बिमारी है डॉक्टर ने सिटी स्कैन करवाया मुझे जिन्देगी का सबसे बड़ा शौक दब लगा जब पता चला कि उसे उसे कैंसर था मामी सिद्धू प्रीट्मेंट का कोई फाइदा नहीं हुआ हम उसे नहीं बचा पाए मुझे यकीन नहीं हो रहा था फैमिली हिस्ट्री में किसी को कैंसर नहीं हुआ था मैं बहुत परेशान थी इसलिए एक दिन मैं डॉक्टर से मिलने गई क्या मैं इसकी वज़ा जान सकती हूं डॉक्टर? पैक्ट फूड या ड्रिंक्स टेस्टी बनाने और उनकी डूरिबिलिटी बढ़ाने के लिए जैदा तर फूड कंपनीज हामफुल प्रेजबेटिव और केमिकल जाड़ गरते हैं टेस्ट अच्छा होने से बच्चों को उनकी आदत पर जाती है इससे लॉग रन में कुछ बच्चों के इंटरनल बॉडी पार्ट्स में डैमेजिस होने लगते हैं डिपेंडिंग उन देर रेजिस्टन्स कपैसिटी टू फाइट डिजीजस कुछ बच्चों पर उसका कम असर होता है वहीं दूसरी और कुछ बच्चों पर ज्यादा हामफुल इफेक्ट होता है अब स्ट्रॉंग इम्यून वाले बच्चे ट्रीटमेंट के बाद रिकवर हो जाते हैं पर बहुत से कमजोर इम्यूनिटी वाले बच्चे अपनी जान गवाँ बैटते हैं बच्चा कितनी कॉंटिटी में उन प्रोडक्स को कंजूम करता है उससे भी बहुत फर पड़ता है ज्यादा प्रॉफिट के लिए फूड कमपनी सस्ते और घटिया इंड्रिडियंट्स डालते हैं जैसे आटे की जगा मैदा, आर्टिफिशल कलर्स, हामफुल केमिकल्स जैसे सोडियम नाइट्रेट, हाई फ्रक्टोज, कॉन सिरप, घटिया कॉलिटी का ओईल, एट्सेटरा आपके बच्चे का रेजिस्टन्स पावर लो था लंबे समय तक जंक फूड और पैक ड्रिंक्स कंजूम करने की वज़ा से उसे कैंसर हुआ ज्यादा तर फूड कंपनीज ना तो गवर्मेंट के सेट गाइडलाइन्स और रूल्स फॉलो करती है ना ही बिजनेस एटिक्स यूमन वैल्यू से उन्हें कोई सरोकार नहीं पैरेंट्स को अपनी जिमेदारी समझनी चाहिए बच्चों को जंक फूड से दूर रखना चाहिए और उन्हें घर का खाना ही देना चाहिए वही सहतमन्द है दुनिया में सबसे ज्यादा कैंसर पेशन्स जिन देशों में हैं उनमें हमारे देश का नंबर दूसरा है कितने दुख की बात है हमारी नई पीड़ी फास्ट फूड की शिकार हो रही है उसकी वज़ा से मर रही